धर्म योदार गरोड सच सारे संसार की संदर्था जैसे आज मेरी पुत्री में समा गई हूँ बस अब तुम्हें किसी की बुरी द्रिश्टी ना लग जाए महारानी सखी बारात आगई जिनके भाग्य में साक्षात संदर्था की ये देवी है वो मेरे दामाद स्वयम कैसे दिखते हैं मैं भी तो देखूं सरा मैं आपकी ही पर्तिक्षा कर रहा था देव रिशी आपने तो कहा था कि शिव जी बड़े दिव्य और अनोखे हैं क्या इन सभी दिव्य रिशी में से कोई एक है वो ये तो सब रिशी है महरानी शिव तो इन से भी अधिक दिव्य है क्या वो है शिव जी नहीं नहीं महरानी ये तो संसार के संचालक प्रभू शिरी नारायन है मेरे प्रभू नारायन नारायन है भगवान कौन है ये सब ये तो शिव के गण है महरानी भूत परे पिशाच निशाचर अगोरी पशू और ये सब शिव को बहुती अधिक प्रिय है इसी लिए तो स्वेंभू शिव भूतनात पशूपती कहलाते हैं एक हाँ वहाँ वहाँ वह दो कर सुछ वह पर कर दूर सुछ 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 चाल। ना रायन ना रायन अब की बार आपने सही पैचाना है मारानी यहीं है देवों के देव महादेव यहीं है शिव आपके दामाद महारनी महारनी पहादेव को देखकर महरानी मैना मुर्चित हो गई साथ ही ये बारात भी रुख गई है हे प्रभू अब क्या होगा नहीं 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 दे सकती पारवती तुम और शिप जी एक दूसरे से बिलकुल अलग हो उनका रहन सहन जीने का धंग उनका स्वभाव सब कुछ तुम से भिन है पुत्री मैंने महरानी के मन में सैंशय तो उत्पन कर दिया किंतु कहीं ये शंका इस विवाव में विग्म का कारण ना बन जाए विवाव के बाद ऐसे सलसुराल में महरे लिए देखाना संभव कैसे हो पाएगा ऐसे व्यक्ति के साथ तुम कैसे सुखी रह पाओगे पुत्री मैंने जो देखा है मैं उसे नहीं भुला सकती मैं ये विवाव नहीं होने दे सकती मा मा मैं मैं आपकी चिंता समझती हो अब मेरे लिए शिव और उनका हर रूप सच्चा है सुंदर है वह बहुत पवित्र है मा बहुत दूर है दिखावे से, अब जानते हैं, हैश्वर्य और वैभव उनके दास है, पर फिर भी साधारण जीवन जीते हैं वो अपनी सारी इच्छाइट त्याग चुके हैं, अपनी इंद्रियों पर विजे प्राप्त कर चुके हैं उनकी जीवन संगिनी बनकर, जीवन के पत पर उनके साथ चलना, मेरे लिए सौभाग्य की बात होगी माम ये तुम क्या कह रही हो पारवती, मेरे बात को समझ क्यों नहीं रही हो, आप ही समझाईए ना इसे यदि ना समझे ना, तो कुछ भी करके किसी भी तरीके से इस विवा को रोप दीजिये पर मैं शिल से प्रेम करती हूँ मा एक बार मेरी मन की भावनाव को समझने का प्रयास कीजिये मा एक बार सिर्फ एक बार उने, उने मेरी आखों से देखी और उसके बार भी यदि आपको लगा कि उनका साथ मेरे लिए उचित नहीं है तो आप जो कहीं ने, अजे स्विकार होगा हे महादेव, मेरी मा आपके इस वरूप के दर्शन करने में असमर्द है इसलिए मेरी विनिती स्विकार कीजी आखों को हर्शित करने वाला, मन को सुख देने वाला कामेश्व रूप धारन कीजी प्रभू अब कौन सी नई करवट ले रहा है संसार का भाग्या महादेव ने अपना तामेश्व रूप धारन कर सब को उच्साहित कर दिया था बहुत थी भव्वी तेज अलोकिक शेव महादेव के उस अति मनमोह अति दर्शनिय मुख देखने के बाद उनका स्वागत हुआ महाराज हिम्वंत और महारानी मैना इन दोनों ने उनके चरन पकारे एना मैनेश्ट प्रॉक मेन लिए जिए कर दो दोनों स्वाद प्रॉक मैं रवाराबग तामेश्व जच के बादेखने टामेश्ग मैं बस्पी लिएवश्व शेवाराबग देखने पूकी दोनों तेंट उएबलों वार्बादा बधू एक दूसरे को वर्माला पहनाई है मैं हर पल इस ही शन की प्रतिक्षा में प्याकुर रहती थी प्रभू मैं भी बड़ी अतूरता से इस शन की प्रतिक्षा कर रहा था प्रिये आप ही मेरी शक्ती है आपके बिना मैं अपूर्ण था देवी पारवती और महादेव ने अगनी के सामने फेरे लिए और एक दूसरे को जैमाला पहनाए इस प्रकार उनका विवाह संपन्न हुआ और दसो दुशाओं में प्रसन्नता जा गए झाले उनका का विवाह संपन्न चाहा आप कर दो दो कर दो कि ईखने अगने इससाओं में उनका विवाह व्याओं में उनका नहाँ दो उनक का विवाह संपन्न हुआ जापनु मेरी मा की इच्छाओं का मान रख कर आपने मेरी भी इच्छाओं का मान रखा इसके लिए आपका धन्यवाद स्वामी इसमें धन्यवाद कैसा अपरी है यह तो मेरा करतव्वे है अरस्तर देवी पार्वती और महदेव ने एक दूसरे का सम्मान रख कर संसार के समक्ष एक आदर्श जीवन साती होने का प्रमान रखा फेरे संपन्न हुए अब आप दोनों अपना स्थान कहन कीजिए बैठे कन्यादान के लिए वधू के माता पिता आगे है करस्तर दो एक आप एक प Whenever I Moo हम पुान चरिए कुण है क्याद्ग, लगि준 मैं ऊपकी कि अग्श हो वदे ए Prepउष ए अब डोड़ाएए़ार जया खाँ है झाल यह हुँ हाहाँ वह हुँ वह बड़ाए़ा वह पर थे शौड़ाए़ा वह हुँ वह खको वह खको वह खको बुद़ार ये किस चिंतन में आगए है महराज और महरानी महरानी मैना और महराज हिमवत पुना ही चक रहे थे प्रबू कि तु महादेव से अधिक संपन तो तीनों लोकों में कोई नहीं है तीनों लोकों के स्वामी वो स्वैम ही तो है और अब तो ये बात वो दोनों भी जानते थे फिर किस कारण चिंतित थे वो प्रबू ये सब महारिशी नारत की करनी का परणाम था मुशक जी पर प्रबू वैसे तो महादेव और देवी पार्वती के विवा में अर्चा नुत्पन हो गई पर अनर्थ रोकने की चा में मैंने एक नई अर्चन को उत्पन कर दिया हिमाले परवत की रक्षा करने हितु महराश तथा महरानी के मन में महादेव के लिए शंका तो उत्पन कर दी महारिशी नारत ने पर उन्होंने ये सोचा ही नहीं कि शंका उत्पन तो शीग्र हो जाती है किन्तु उस शंका से मुक्त होने में रदय को बहुत समय लग जाता है तारका सूर रिश्यों से अपनी पूजा करा करा के दिन प्रते दिन और भी ज़्यादा शक्तिशाली होता जा रहा है यदि इस विवा में और विलम हुआ तारका सूर खुद को इतना शक्तिशाली बना लेगा कि उसे रोकना संभव हो जाएगा